दिल्ली के 76 साल स्टेडियम में पहलवान सागर धनखट की हत्या के मामले में क्राइम ब्राश ने एक और गिरफतारी की है इस वर गिरफतारी जूनियन पहलवान गौरव लौरा की हुई है गौरव दिल्ली के भपरोला गाउ का रहने वाला है गौरव वारदात के दिन स्टेडियम में ही मौजूद था और वारदात के बाद से ही फरार चल रहा है इस हत्या कांड में दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्राश अब तक 10 से जादा लोगों की गिरफतारी कर चुकी है इस हत्या कांड के मुख्य आरोपी और लंपियन सुशीर कुमार दिल्ली की तिहाड जेल में बंद है हाली में सुशीर कुमार को मंडोली जेल से तिहाड जेल में शिफ्ट किया गया है यह शिफ्टिंग सुशीर कुमार को कुछ बड़े गैंस्टर से जान को खत्रे को देखते हुए की गई है दरसल इस मामले में सागर धंकट का साथी सोनु महाल भी घायल हो गया था सोनु महाल काला जेत्री का भांजा है और वारदात के दोरान सुशीर कुमार ने अपने साथीों के साथ मिल कर सोनु महल की भी पिटाई गी थी जिसके बात सही इस बात के आशंका जटाई जा रही है कि काला जेत्री सुशीर कुमार से बदला ले सकता है यही वज़ा है कि हाली में मंडोली जिल में बन सुशीर कुमार को दिल्ली की तेहाड जिल से शिफ्ट किया गया है हलाके जिस समय सुशीर कुमार को तेहाड जिल शिफ्ट किया जा रहा था तब सेक्योरिटी की जिम्हेदारी दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल को दी गई थी रोहिणी कोट ने सबी गवाओं को सुरक्षा देने के आदेश दिये है ब्यूर रिपोर्ट डड़ेलिटीडे नियूर्स